नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे National Institute of Technical Teachers Training and Research. ये KOLKATA में लोकेटेड है और यहाँ, आ, बहुत सारे teaching and non teaching post में रिक्रूटमेंट अभी चल रहा है, vacancy निकला है। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है National Institute of Technical Teachers Training and Research KOLKATA का ऑफिशियल वेबसाइट। तो यहाँ से हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे। यहाँ नीचे आप देख सकते हो कुछ अनाउंसमेंट चल रहा है, क्विक लिंक्स दिया गया है। तो यहाँ आप देख सकते हो पूरा ऊपर, आ, तो हम यहाँ रीड मोर पे क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए पूरा ऊपर मेंशन किया गया है recruitment for teaching and non teaching post. तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यह है इसका नोटिफिकेशन। यहाँ आप देख सकते हो advertisement number 5 2021 2022। Then online recruitment are invited for the direct recruitment for the followings. First आप देख सकते हो असिस्टेंट प्रोफेसर। assistant professor ये आपको सैलरी मिलेगा 50,700 प्लस डीए और मिनिमम टेन्योर जो रहेगा ये 3 साल के लिए रहेगा। और नंबर ऑफ पोजीशन आप यहाँ देख सकते हो 8 पोजीशन अभी vacancy है और ये सारे के सारे कॉन्ट्रैक्चुअल पोजीशन में टोटल vacancy है 8, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हो टेक्निकल असिस्टेंट ग्रेड 2 सिविल, ये इसका जो सैलरी है 29,200 प्लस डीए और ये भी आपका जो टेन्योर है ये 3 साल के लिए। नंबर ऑफ पोजीशन है 1 और ये भी कॉन्ट्रैक्चुअल पोजीशन में है। इसके अलावा technical assistant grade 2 electrical, then section officer grade 2, then secretarial, then section officer grade 1 accounts, ये सारे के सारे पोजीशंस अभी vacancy है। बाकी आप यहाँ नंबर ऑफ पोस्ट आप यहाँ देख सकते हो। नीचे यहाँ मेंशन किया गया है the candidates willing to apply for the above post are advised to visit institute's website. The detailed advertisement along with the instruction and the additional information to the candidate for recruitment has been displayed on the institute's website. The last date of submission of online application is 19th July 2021. ठीक है, तो 19th जुलाई को इसका जो है इसका लास्ट डेट है अप्लाई करने का। तो जो भी इंटरेस्टेड हो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो और थोड़ा आप यूनिवर्सिटी का जो वेबसाइट है यहाँ भी आप जाकर देख सकते हो डिटेल्स क्या है। तो हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे अभी। बाकी यहाँ जनरल इन्फॉर्मेशन दिया गया है, आप यहाँ देख सकते हो।
बाकी यहाँ आप देख सकते हो एसेंशियल क्वालिफिकेशन, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ मेंशन किया गया है, इंजीनियरिंग बी बी टेक और बी एस के साथ साथ एम ई एम टेक होना ज़रूरी है। जैसे computer science engineering, electrical engineering, mechanical engineering and ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आपका मास्टर्स होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बाकी टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी वही है, मैट्रिकुलेशन और इट्स इक्विवेलेंट, ठीक है, टेंथ पास होना ज़रूरी है। उसके साथ साथ डिप्लोमा भी होना ज़रूरी है और तीन साल का जो डिप्लोमा होता है और मिनिमम टेन इयर्स का एक्सपीरियंस आप यहाँ देख सकते हो। बाकी ऐसे ही जो भी क्वालिफिकेशन है आप यहाँ एक के बाद एक, एक देख सकते हो। एंड सर्विस कंडीशन जैसे हमने डिस्कस किए थे सारे के सारे तीन साल के लिए है। और इसका जो लास्ट डेट है यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ भी मेंशन किया गया है उन्नीस जुलाई, ठीक है। और अप्लाई करने के लिए ये है आपका लिंक, यहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्ट आप अप्लाई कर सकते हो। और इसका जो एप्लीकेशन फ़ी है आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पाँच सौ रुपया रखा गया है जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए, और एस सी एस टी के लिए ढाई सौ रुपया रखा गया है। और इसको आप N E F T I R T G S के थ्रू में आप एस बी आई अकाउंट में पे कर सकते हो। यहाँ अकाउंट का डिटेल्स यहाँ दिया गया है, ठीक है। बाकी एज, एज आप यहाँ देख सकते हो, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कुछ एज नहीं है, एज बार नहीं है। बाकी अदर जो नॉन टेक्निकल पोजीशन है इसके लिए एज यहाँ मेंशन किया गया है। बाकी जो आपका सैलरी डिटेल्स थोड़ा यहाँ मेंशन किया गया है, आपको कैसे क्या सैलरी मिलेगा डिटेल्स में। और बाकी वेटेज, सिलेक्शन क्राइटेरिया में जो वेटेज है यहाँ आप देख सकते हो, हर पोजीशन के लिए यहाँ वेटेज मेंशन किया गया है। यहाँ आपका रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में डिस्कस किया गया है, डिपार्टमेंट एंड आपका रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगा यहाँ कुछ डिस्कस किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। सिविल इंजीनियरिंग का क्या रहेगा, देन आपका कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का क्या रहेगा, उसके बाद इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का क्या रहेगा यहाँ आप देख सकते हो। मैकेनिकल इंजीनियरिंग का क्या रहेगा आप यहाँ देख सकते हो। एजुकेशन मैनेजमेंट सारे के सारे चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। तो ये था डिटेल्स। बाकी जिन्होंने भी इंटरेस्टेड हो यहाँ अप्लाई करने के लिए, जितना जल्दी हो सके आप यहाँ अप्लाई कर दीजिए। इसका जो लास्ट डेट है जैसे कि हमने डिस्कस किया है 19 जुलाई 2021। तो ये था इसका details. Thank you, all the best.
जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल ये फुल्ली डेडिकेटेड है teachers के लिए। जो भी एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, associate professor बनना चाहते हैं उनके लिए ये फुल्ली डेडिकेटेड है। यहाँ हम टीचर से रिलेटेड बहुत सारे studies, competitive exam and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, और नीचे जो हमारा सोशल मीडिया साइट दिया गया है इसमें आप फॉलो कीजिए, तो जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Thank you, all the best.